मुश्कार दोस्तों मारे इस YouTube चैनल ck.com पर आपका स्वावत है दोस्तों आज मैं इस वेडियो के माद्यम से खाथ सुरक्षा मित्र योजना में उनलाइन आवेदन के सिखिया जा सकता है इसकी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगी दोस्तों 16 अक्टूबर 2019 को विश्व खा दिवस के अफसर पर खाथ सुरक्षा मित्र योजना की शुरुवात की गई है और योजना को केंद्री में परिवार इवं कल्यान मंत्री डॉक्टर हर्श्वर्दन बारा लॉंच किया गया है और योजना के तहत इट राइट जैकेट एड़ जोला अभियान शुरू किया है और फूट सोट सेफटी और स्टैंडर्ड अथर्टी ऑफ इंडिया याने अफसे से आई के करमचारियों के लिए इट्राइट स्मार्ट जैकेट की शुरुवात की गई है जिसमें रेजियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टैग लगा होगा और टैग और क्यू प्रियोग किया जा सकने वाले थैले को लॉंच किया गया है और डाप्टर रश्वर्दन के अनुसार जैंट ये जो है प्लास्टिक थैलों की जगब पर जो है तो इस जो ले का यूज करेंगे और स्ट्रीट फूड बेशने वाले और खौंचे वालों दुकान दारों को जो है खाथ स्वक्षा के प्रती सब्सक्राइब करनी के लिए खाथ स्वक्षा मित्रों को नियप्त किया जाएगा योजना के तहट और खाथ स्वक्षा मित्र के अंतरगत जहतीन श्रेडी होगी जिसमें डिजिटल मित्र, स्वक्ष्टा मित्र और ट्रेनर मित्र होंगी तो इनने से किसी भी एक पद्द पर जो है आप यदी निकत होना चाहते हैं तो इसके लिए आप उनलाइन आवेदन कर सकते हैं और सरकार के खाथ सुरक्षा मिशन से जोड़कर जो है अपना प्रदान दे सकते हैं तो दोस्तों इस योजना की शुरबात से जो है रोश्कार के नए अफसर भी प्लग्ड होंगे और इन खाथ सुरक्षा मित्र का काम जो होगा फूड ऑप्रेटर्स बिजनस से जुड़े हुए लोग जो हैं जो मितलग खाथ वदार्थों से संबंदि चिनेस करते हैं उन्हें फूड सेफ्टी आंट अथार्टी चेंशार जो खात सुरक्षा के नहीं है उनकी जनकारी प्रताद करना है और अपले बिजनस को कैसे बढ़ा आ को बढ़ा सकते हैं अगे उसकी जनकारी प्रतार्थ करेंगे वर्ण को कीनारी फूड बेषते जो फेली वाले बेशते हैं खाने के समान और जो पिर वे बिजनेस करते हैं घाने पीने का समान बेशते हैं रहно एसे वायों को रुखानदारूं को जो है अब फूट सरक्षा फूट सेटी अनिस्टैंडर अथॉर्टी कि अनुसार जो खाद सरक्षा के लिया मुझने चाहिए उनकी जनकारी देना इनका काम होगा खाद मित्रों का और इस योजना में जेती जो है आपको आवेदन जो करना चाहते हैं तो ऑनलाइन आवेदन किया ज जो है तीन योजना के तहर्त थीन के टेगरी बनाई एक बनाए गई है फूट सेफ निखाद सुरक्षा मित्रों की जिसके अंतर जो है डिस्टल मित्र इस्वक्षता मित्र और ट्रेनर मित्र यह तीन पोस्ट होंगे तो इन तीनों मित्रों के लिए योगता हैं अलग- आवेदक की आईयो 21 वर्ष से 60 वर्ष के बीच होनी चाहिए और जो भी आवेदन करना चाहते हैं उनकी किसी मानेता क्राप्त विश्वे ज्याले से सनातक की डिग्री होना आवश्यक होगा उनके पास यान ग्रेजुएट की डिग्री होना आवश्यक होगा और आवेदक को एंटने जानकारी होना बहुत होगा जदि आवेदन करना चाहते हैं जैश्वे के डिग्री होना चाहिए और स्क्त्या कंप्योंतर इंटने यह काम करने की जो है भी नौलेज होनी चाहिए आपके पास और सक्ष्टा मित्र के लिए जो है भी आवेदा किया यो 21 वर्ष से 60 वर्ष के बीच होनी चाहिए और कैटरिंग टेकनोलजी होटील मैनेजमेंट फूट डेरी फिश्ष्रीज ऑईल टेकनोलजी बायो टेकनोलजी और माइक्रोब बायोजी आधी विश्यों में से नाधी में से किसी भी छेत्र में जो है इसनातक की डिक्री होना अवश्यक होगा स्वक्षाम में तरके लिए आप आवधन करना चाहते हैं तो और इसके अंत्रित जो है आपको फूट सेफटी और स्टेंडर्ड अथर्टी आफ इंडिया के जो अनियम जो एक्ट है और उसके संबंदीत आपके पास जानकारी होने चाहिए और उसके अंत्रगत जो है खाथ संक्रमण से स्वक्षता का क्या महत्व है और खाथ संक्रमण की पहचान तिवाम उसके करना चाहते हैं तो उसके लिए बैसिक लेवल ट्रेणर मित्र के लिए जो है सैक्षिक योगिता रहोन विग्यान खाथ प्रधावगी की और रसायन विग्यान जीव जीव विघ्यान सुक्ष्म जीव विच्ञान या इस से संबंदित जो है अन्य विश्यों में इसना तरी की डिग्री होने चाहिए और इसकी अत्रिक्त यदि आप साइंस के अलावा इन जो दिये वें विश्यों के अत्रिक्त किसी अन्नी स्क्रीम से डिग्री प्राप किये हैं तो आपको प्रासांगे कि खाद उद्धू के अंदर खान पान विनी मिलमार खुद्रा आदी में जो है यानि फूट प्रोसेसिंग जो इंडस्ट्रीज है उनमें आपको पाच वश्क कारी का अन्भा होना आवश्यक होगा तब ही आप जो है ट्रेनर में त्रकी दिये आप एदन कर सकेंगे यानि यदि आपके पास जो है खाद प्रदर विकी खाद विग्यान रसायन निग्यान विश्यों के अत्रिक्त किसी आने स्ट्रिम से यदि आपने किया है यह आठ से या क्वामर्स से अपने क्या है तो आपको जो है आपके पास अन्भा होना चाहिए फुट प्रोसेस्ट्री में कारे का पाच पर्ष का और और इसके अत्रिक्तर ट्रेनिंग का भी आपके पास अन्वा होना चाहिए प्रेसिक्षब के रूप में आपने वहां उसमें प्रेसिक्षब का कारी किया हो तो खाद प्रसांगिक खाद दूप में जो है और फूड सेफटी मैनेजमेंट सिस्टम और हाजर्ड असेस्मेंट जो है कंट्रोल इसके संबंदित जो है शेत्र में आपको जो है स्वक्षता और खाद सुरक्षा और स्वक्षता पढ़नें तब तीन वर्ष का प्रेसिक्षा का अन्वा होना चाहिए और यदि आप एडवांस लेवल के लिए जो है सुरक्षा मित्र ट्रेनर के लिए आप आविदन करना चाहते हैं तो इसके लिए सेक्षी क्यों गिता विग्यान खाद प्रदविकी खाद विग्यान रसायन विग्यान जीव विग्यान और माइक्रो बायलोजी विशे में न इसना तक है तो आपके पास कम से कम साथ वर्ष का जो है ने फूट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में जो है ट्रेनिंग कारे का अन्बह होना चाहिए और प्रेसिक्शन और कारेंवन अन्बह के रूप में आपके पास ट्रेनिंग के रूप में आपके पास जो है फूट सेफटी मैनेजमेंट सिस्टम और हैजर्ड अनालेसेज एंडर ट्रिटिकल कंड्रोल पॉइंट है एक सीची और अन्य समानने खाथ शुरुक्षा प्रणाली उसहित खाथ सुरुक्षा और सवक्ष्टा पर त्रुप में जो है नियूंतम के चेत्र में नियूंतम पांच वर्स का प्रशिक्शन का अन्बह होना चाहिए याप अन्य विश्रों से जो है अन्य स्ट्रीम से आर अपके पास प्रसिक्शन का अन्बह होना चाहिए और स्पेशल कोर्सिस के लिए जो है स्ट्रीम से है तो आपके पास जो है ओध के विशेश चेत्र के लिए जो आपके पास मां समचली दूद अदि में नियूंतम के शैट्र में जो है अन्य स्ट्रीमस नियूंतम सात वर्श काम करने का तो है आपके पास आन्बह लिए और ट्रेस्टिव से संबंदित आपके पास जो है खाद सुरक्षा और नेमों पर नियुंतम पांस साल का प्रसीक्षान का पास ट्रेनिंग का अन्भा होना चाहिए खाद सुरक्षा इंडिस्ट्रीज में और इन जो है बुद्खाद मित्र के अंतरगत ट्रेनर के लिए आवेधन करने के लिए आपके पास जो है अच्छा संचार और प्रेड़क कोशल होना चाहिए यानि कम्मुनिकेशन का स्किल होनी चाहिए और वर्ष में बीस दिन कम से कम प्रसीक्षान के लिए आपको प्लग दोना अवश्यक होगा और FSS AI के जो नियम है रूल्स और रिगलेशन है उसकी आपको जानकारी होनी चाहिए तो दोस्तों यह दिया आप उनलाइन इसके लिए आवेधन करना चाहते हैं तो आपको गूगल वेब राउसर खोलना होगा और गूगल वेब राउसर में FSS AI food safety मित्र इसकी लिए सच पर क्लिक करना होगा तो यह फूट सेटी मित्र यह वेब करा जाएगा दोट सेटी मित्रा का और अपको यहाँ अपलाइड नाउप पर क्लिक करना होगा प्राइब अपलाइन ऑप लिक लिए तो सब्सक्राइब ऊच्विशन का तो इस रजिस्ट्रेशन सांप अंतर आज ईया आपको यहाँ पर अपना यूसर नीम लिखना अपना को नोबाइलोटी पी का मैसेज आप को यहां बीधिक लिखेंगे और इसके बाद जो है आपको पासवट बनाना होगा और पासवट बनाने बाद आपको यहां पर जो है कंफॉर्म पासवट करनाओब और इसमें से जो है सेफ्टी मित्रा में आपके इसके लिए आविदन करना चाहते हैं तो उसके डिजिटल मित्रा चैन करना होगा और सेलिट करने के बाद आपको फिर जो है अपने पर सुने डिटेल डालने होगे डेट और वर्थ नाम एड्रेस और किस सिटी में रहते हैं स्टेट बिल्ड और पैनं कार नंबर लिखना होगा और उसके बाद लिखने के बाद आपको आपको अपनी लिखनी होगी तो तो यहां घीव आपको जिस राईेजोशन की डि pie 450 यह जो भी डिप्म लिखना होगा सब्चेक लिखना होगा और किस इंवर्सेटी से पीया है और ये रोफ पासिंग ये किस याय के आप ने पास किया है यह रही आपको प्राप्त हुए और परसेटेस आपको यहां लिखना हुगा मांक्स क्तिने परसेटे आपके और इसके बाद जो है एड मौर विकल पर इस से समबंदित डॉकमेंट्स लगा सकते हैं तो यहां पर आपको यहां पर फिर अपने एक्सपेरियंस एंड ट्रेइनिंग डिटील्स लिखनी होगी यदि आपके पास एक्सपेरियंस है कोई इस फिल्ड में जो आपने ड्रेशिंग डिक्टीड प्रक्ट किया या FSS या ख आपके पाल सिया ट्रेणिंग तो आप यहां ट्रेणिंग लिखेंगे और किस पोस्ट पर फेलोग और यहां एक्सपीरियंस कितने मन तक गारि किया है और मन्त यहां लिखना होगा और प्रेड मौड करने के बाद जो है आप कोई पास अगर दूसरे भी एक से ज्यादा उन्ना आपने काम किया है तो उसके संबंदेत भी यहां पर लिख सकते हैं और डों से ज्यादा में क्या किया तो पर लिख प्रकार से लिखने के बाद जो है आपको यहां पर declaration checkbox है यहां पर आपको टिक करना होगा और इस्ट्र योरसेल्फ पर क्लिक करना होगा तो जो आपको आपके दूसरा पेज खुलेगा उस पर जो है next पेज में आपको अभी दन जो है registration reference नंबर प्राप्त होगा और उस रजिस्ट्रेशन रशनल नंबर को आपको सुरक्षित रख लेना होगा तक कि जो है उसकी साहता से आप अपने अप्लिकेशन की स्टेटेस जाज सकेंगे और इसके बाद जो है आपको उसके नीचे दिया हुआ क्लिक किया टू लॉग इन तो लॉग इन करना होगा तो लॉग इन करने में आपको यूजर आइडी में अपना इमेल आइडी लिखना होगा और जो आपने पासवर्ट बनाया था फॉर्म में वो पासवर्ट लिखना होगा देखकर लॉग इन करना होगा और लॉग इन करने के बाद जो है आपके नाम से आपका टेश कोट खुल कर आ जाएगा और उसमें आपके सारी परसनेल डेटेल देखेंगी आपका मोबाइल नमबर, इमेल अटी और नाम गेंग होगा तो उसमें ट्रेणिंग असेस्मेंट सर्टीफिकेट और गेट माई कार्ड का ओप्षन लिखा होगा तो उसमेंगे से आप यूथ ट्रेणिंग विखल पर क्लिक करकी ट्रेणिंग ये तो आप क्लिक करने के बाद आप इन तीनों के विशय में क्या आप से पूछा जा सकता है और उनलाइन टेस्ट में उसकी जानकारी लिखिये ही होगी तो उसको आपको ध्यान से पढ़ लेना होगा और उसके बाद आपको assessment विकल्ट पर click करना होगा assessment विकल्ट पर click करने के बाद आपको test paper खुड़ पर आ जाएगा और उसको आपको online लिखना होगा और लिखने के बाद submit करना होगा समिट करने के बाद यदि आप जो है पास हो जाएंगे तो आपको सर्टिफिकेट टो एफसेस एई त्वारा जो है प्रदान किया जाएगा और प्रदान किया जाएगा आप आप अपना कार्ड ओंलाइन डाउनलोट कर सकेंगे और दोस्तों आपना जो है आपना आसेस्मेंट जो है जान सकेंगे तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है सब्सक्राइब कर सकेंगे तो धन्यवाद दोस्तों हमारे इस वीडियो को देखने के लिए हमारे युट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटिस्ट योजनाओं की जानकारी सबसे पहले आप और इस वीडियो को जादा जादा शेयर कीजिए ताकि यह सरकार गारा रांच की गई नहीं योजना है तो इसके तहर जो है जो भी आवेदन करना चाहिए वावेदन करके फूट का सेफटी मित्र के पोस्ट पर जो है नरोज का प्राप कर सकते हैं